हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी कंफर्म होने के बाद में ब्लीडिंग शुरू क्यों हो जाती है, क्या रीजंस होते हैं। इस टॉपिक पर मेरे और भी वीडियो है, अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप उनको देख लीजिए जा करके। देखिए, अगर आपका भी पीरियड मिस हुआ है और आपने प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखा पॉजिटिव आया, आपको बच्चा रखना है, और कई बार ऐसा होता है कि हमें डेट मिस होने के बाद में कंफर्म हो गया कि प्रेगनेंसी टेस्ट हमारा पॉजिटिव है, हमने देखा कि हमारा बच्चा रुक गया, डेढ़ महीने दो महीने में ब्लीडिंग फिर से शुरू हो जाती है, तो क्या कारण होते हैं? ये एक मिस्ड एबॉर्शन का खतरा होता है। कई बार यूट्रस कमज़ोर या बच्चेदानी कमज़ोर होती है जिसके कारण ब्लीडिंग फिर से शुरू हो जाती है। कई बार ये हार्मोन का इम्बैलेंस के कारण ब्लीडिंग फिर से शुरू हो जाती है। तो आपको इसी कंडीशन में क्या करना है, देखिए अगर आपके साथ पहले भी ऐसा हुआ है तो जैसे ही आपकी डेट मिस हुई, आपने प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखा पॉजिटिव है, तो आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर से चेकअप करवा लेना है और अपनी पिछली हिस्ट्री आपको क्लियर बताना है कि हमारे साथ पहले ऐसे हो चुका है। और अभी का क्या कि आपको अभी प्राकृतिक रूप से कंसीव हुआ है, यानी कि कोई दवाई नहीं ली, ऑटोमेटिक से कंसीव हुआ है, या फिर आपने कोई दवाई या मेडिसिन लेकर के या कोई ट्रीटमेंट लेकर के कंसीव किया है, वो हिस्ट्री अपने डॉक्टर को बताना है। अब हम मेन बात करते हैं कि अगर आपका पीरियड मिस होने के बाद में आपको फिर से ब्लीडिंग शुरू हो गई तो आप क्या कर सकते हैं ऐसी कंडीशन में। आ, वो ब्लीडिंग आपको बिल्कुल हल्की भी हो सकती है, ऐसा भी हो सकता है कि पीरियड आने जैसी ब्लीडिंग हुई है, तो हमको इमीडिएटली अगर हमें डॉक्टर के पास जा रहे हैं, हो सकता है कि आ, हमारे डॉक्टर के पास बहुत भीड़ हो, हमें सात आठ घंटे तक नंबर ना आए, इमरजेंसी में हमें नहीं देख सकते वो, तो आपको ऐसे कंडीशन में क्या करना है, आपको ये चेक तो हमें करवाना ही है कि बच्चे में धड़कन आई या नहीं आई। कई बार हल्के फुल्की ब्लीडिंग होती है, फिर से बंद भी हो जाती है और हमारा बच्चा स्वस्थ रहता है। कई बार इतनी पीरियड जैसे ब्लीडिंग आपकी आ जाती है और हम मेडिसिन दे करके उसको रोक देते हैं, फिर भी हमारा बेबी एकदम ठीक होता है, उसमें कोई परेशानी नहीं होती है। अगर आपको थोड़ी बहुत ब्लीडिंग भी हुई है, दो चार बूंद या पीरियड आने जैसी ब्लीडिंग शुरू हो गई है, तो आपको इमीडिएटली तो अपने डॉक्टर को दिखाना है, कंसल्ट करना है डॉक्टर से। और अगर आपके डॉक्टर नहीं मिलते हैं तो फिर हम क्या कर सकते हैं, आपको इमीडिएटली अगर पेट में दर्द भी हो रहा है तो आपको टेक्साकाइंड एम एफ टैबलेट लेना है, जो किस टाइप की दिखाई देती है, दो सौ पचास एम जी की। एक टैबलेट सुबह एक शाम को खाना है, तीन दिन के लिए आप इसको ले लीजिए। जैसे ही आपने मॉर्निंग में या जब भी आपको ब्लीडिंग शुरू हुई है तब आपको ये टैबलेट खाना है और अपने डॉक्टर के पास चले जाना है ताकि आपकी ब्लीडिंग स्टॉप हो जाए। आप एक टैबलेट लेंगे तो आपकी ब्लीडिंग काफ़ी कम हो जाएगी। आप दो चार घंटे के बाद में अपने डॉक्टर को दिखा लीजिए।
अगर आपके डॉक्टर दो तीन दिन तक नहीं मिल रहे तो तीन दिन तक आपको इसको कंटिन्यू लेना है, आप आपकी ब्लीडिंग इससे रुक जाएगी, ठीक है। फिर जब भी आप अपने डॉक्टर को दिखाएंगे, सोनोग्राफी करवाएंगे, यानी कि अल्ट्रासाउंड आपको करवाना है, उसमें अगर शो होता है कि आपके बेबी में धड़कन है, बच्चा ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपके डॉक्टर देख करके ट्रीटमेंट आपको आगे का दे देंगे। आपको इसके साथ में प्रोजेस्ट्रॉन कैप्सूल भी दे सकते हैं, इंजेक्शन भी दे सकते हैं, टेक्साकाइंड टैबलेट भी दे सकते हैं, डुफास्टोन दे सकते हैं। वो डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको और क्या-क्या मेडिसिन वो दे सकते हैं, ठीक है। तो आपको इमीडिएटली में हमारी ब्लीडिंग तो रोकना है। कई बार हमारा बेबी सेफ होता है और ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, तो हमें ये खतरा या ये रिस्क नहीं लेना है कि जब तक हम डॉक्टर को नहीं दिखाएंगे तब तक हम कोई दवाई नहीं लेंगे। देखिए, अगर हमारे बेबी में धड़कन नहीं है, हमारा बेबी ख़राब है, तो फिर तो आपको आगे की प्रोसेस करना ही है। या तो आप डीएनसी करवा सकते हैं, जिसको कि हम डायलेशन एंड क्यूरेटेज बोलते हैं, या फिर आपको डॉक्टर मेडिसिन के द्वारा भी आपका करवा देंगे, आपको फ्री कर देंगे, ठीक है। और अगर हमारा बेबी एकदम ठीक है तो डॉक्टर आपको आगे की मेडिसिन लिख देंगे, जैसा भी आपको और आपके डॉक्टर को ठीक लगेगा वो वैसा कर सकते हैं। पर आपको फ़िलहाल में ब्लीडिंग रोकने से मतलब है, तो आप टेक्साकाइंड टैबलेट एक सुबह एक शाम को ले और फिर अपने डॉक्टर के पास आपको चले जाना है। और डॉक्टर के पास जब आप जाएंगे तो डॉक्टर को बताइए कि हमें ब्लीडिंग शुरू हो गई थी तो हमने ये टैबलेट ली तो इससे हमारी ब्लीडिंग स्टॉप हो गई या पहले से कम हो गई, ये बात आपको डॉक्टर को बताना है। और अगर ये वीडियो देखते टाइम आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, आपको ऐसी ही नई-नई जानकारी मिलती रहेगी। धन्यवाद।